आ, इसके पहले के से पहले के सेशन में हमने देखा कि basic practice कैसी करनी है, किस तरीके से हमें बॉडी मूवमेंट करनी है, किस तरीके से हमें स्ट्रेट कॉइन्स लेनी है, बराबर है। वो सामने के डायरेक्शन का प्लेइंग था। अभी हम लोग हमारे हैंड के पास का प्लेइंग प्लेइंग देखेंगे, जिसे हम thumb और scissor कहते हैं। तो scissor जो है होता है वो फर्स्ट फिंगर और second finger, first finger, second finger या मिडल फिंगर और thumb, ये दोनों में से कोई भी एक आप चॉइस कर सकते हैं जो आपको ठीक लगे, जो आपको सूटेबल लगे, वो दोनों में से कोई भी एक फिंगर से आप thumb खेल सकते हो। और scissor के लिए इस टाइप का scissor होगा, जो पहला फिंगर जो है फर्स्ट फिंगर वो सेकंड फिंगर पे आएगा और उससे हमें खेलना है। तो अभी हम thumb के बारे में देखेंगे। Thumb जो है वो कम से कम ये इतना डिस्टेंस पे होना चाहिए, ना बल्कि इतना क्लोज और ना बल्कि इतना दूर। एक मिनिमम आपको एक अंदाज़ा आ जाएगा कि इतना हमें डिस्टेंस कम से कम चाहिए। और मैक्सिमम स्टैगर जो है वो हमें थोड़ा क्लोज, ये कैमरा ले, थोड़ा हमें इधर लेना है, देख लीजिए ज़्यादा स्टैगर हमें नीचे नहीं लेना है, बेस लाइन के, बेस लाइन के ऊपर रखना है, ओके। यानी इतना हम स्टैगर लगा सकते हैं, बरोबर है। और हमें क्या करना है, ये फर्स्ट फिंगर आपको अगर सुटेबल लगता है तो फर्स्ट फिंगर से मारिए, ये आपको ये सेकंड फिंगर सुटेबल लगता है तो ये सेकंड फिंगर से मारिए, ओके। इंपॉर्टेंट हमें ध्यान रखना है कि जो आप पकड़ेंगे वो स्टैगर को अटैच करना है। ये देखिए इस टाइप में क्लोज ले, ये जो है हमें इस तरीके से अटैच करना है। ये देख लीजिए, अगर ये अटैच रहेगा, जैसा मैंने बाद में बताया पहले सेशन में, जैसा हम पेन फिंगर में पकड़ते हैं तो हमें पता होता है कि फिंगर में हमारे पेन है, उसी तरह स्टैगर अगर हमारे फिंगर में नहीं होगा तो हम समझ नहीं पाएंगे कि हमारे फिंगर्स में स्टैगर है या नहीं। इसके लिए स्टैगर फिंगर में होना बहुत ज़रूरी है। और हमारी बॉडी मूवमेंट है वो थोड़ी सी ऐसी ना होते हुए थोड़ी सी क्रॉस कर लेनी है। हमारे पैर भी वो पोजीशन में चाहिए और हमारा डायरेक्शन जो है ये पैकेट के थोड़ा एंगल में चाहिए। लेफ्ट हैंड उसी तरह जैसा पहले बताया हमेशा ऑलवेज थाइस पे रहेगा, जो हमें थोड़ा सा बैलेंस देगा, ओके। और इस तरीके से उसको हमें स्लोली मारना है। देखना ही है कि हमारा रिस्ट जो है वो इस एंगल में चाहिए और जो हमारा ये जो पाम है वो उसे हमें सरफेस पे सपोर्ट के लिए रखना है, ताकि हमारा हाथ जो है वो शॉर्ट नहीं होगा। अगर हम सिर्फ ऐसा मारेंगे, इसको ओपन कर देंगे तो हो सकता है कि हमारे ये जो ग्रिप है, सॉरी ये जो हमारी स्टाइल है ये थोड़ी सी हिलना चालू हो जाए। इसके लिए हमें ध्यान देना है कि ये इस तरीके से रखना है और हमें ऐसा मारना है ताकि हमारा जो फिंगर्स है वो बैलेंस रहे और हम thumb मार सके, ओके। अब ये जो thumb है, देखो ये thumb है, ये एक thumb है और ये एक thumb है। यहाँ पर भी अलग अलग डायरेक्शन, जैसे हमने ये डायरेक्शन देखा, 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 ये भी देखा डायरेक्शन। हर एक डायरेक्शन को बॉडी मूवमेंट अलग अलग होती है। एक ही डायरेक्शन में हम एक ही कॉइन मार नहीं सकते।
तो ये thumb में मार रहा हूँ तो थोड़ा मेरा बॉडी डिस्ट्रैक्ट हुआ है, ये मार रहा हूँ तो थोड़ा मेरा बॉडी देखिए आप किस तरीके से मूवमेंट हो रहा है। वापस थोड़ा ये बॉडी मार रहा हूँ, thumb मारनी है, थोड़ी सी बॉडी मेरी इधर झुक गई ना, मैं ये ये पैकेट के लेवल में आ चुका हूँ और हमें thumb मारनी है। Okay, is a very simple, सिर्फ हमें बॉडी मूवमेंट का आसरा लेना है, क्योंकि अगर हम बॉडी मूवमेंट पे ध्यान देंगे तो हर कॉइन मारना, एवरी कॉइन मारना ईजी है। सिर्फ हमें क्या करना है कि हमारी बॉडी मूवमेंट को ध्यान में रख के खेलना है। यानी कोई भी पी, कोई भी कॉइन पैकेट में डालने के लिए बॉडी मूवमेंट ये कैरेक्टर बहुत बड़ा है, इसलिए बॉडी मूवमेंट पे हमें ध्यान देना है। अभी सेम scissor ही है, scissor के लिए हमें जैसा ये thumb के लिए हमने बॉडी इधर किया था तो scissor के लिए थोड़ा बॉडी ये पोजीशन में लेना, पैर भी हमारे वही पोजीशन में जाएंगे। ऑलवेज लेफ्ट हैंड उसी जगह पर आएगा और scissor जो है ये फर्स्ट फिंगर सेकंड फिंगर पे जाएगा इस तरीके से, और स्टैगर जो है वो ऐसा अटैच रहेगा, डिस्टेंस नहीं होना चाहिए। ओके, और यहाँ पर भी जो हमारा पाम का हिस्सा है वो फ्रेम पे रहेगा ताकि हमारा जो हैंड है वो स्टेबल रहे। और इसी तरीके से सिर्फ उसको रिलीज़ करना है, थोड़ा हल्का सा टच करके छोड़ देना है, बरोबर है। अभी ये एक scissor है, ये एक scissor है और ये एक scissor है। ओके, अब इसमें क्या किया है मैंने, देखो पर उसी तरह की, उसी तरह से थोड़ी बॉडी मेरी मूवमेंट चेंज हुई है, ऐसा किया हूँ। और ये मारना है, थोड़ा मेरी बॉडी इधर आई है, थोड़ा और इधर सरक गया हूँ, देखो ये पैकेट के लेवल तक मैं आ गया और इस तरीके से मारना है। यानी thumb, scissor, वो चाहे स्ट्रेट कॉइन्स हो या thumb हो या कोई भी, कोई भी carrom पे के कोई भी कॉइन्स हमें मारनी है तो हमें बॉडी मूवमेंट का सहारा लेना पड़ेगा ताकि उससे हमारी कॉइन मारना और भी इजी हो जाए। क्योंकि उसमें जो हमें प्लेइंग एरिना दिया है carrom के बाय रूल के हिसाब से, अगर हम उसका सही से इस्तेमाल करेंगे तो हमें हर कॉइन मारना आसान है। अभी ये जो आपने देखा, ये, ये सबसे मेन बेसिक है carrom में के जो इम्पोर्टेंस है, जो स्ट्रेट कॉइन्स मारना है, thumb and scissor, बस यही हमें carrom में आने वाला है। इसकी जो एडवांस ट्रेनिंग है, एडवांस स्ट्रोक है, या कुछ डिफ़िकल्टी शॉट्स है, या कुछ क्रिएटिव शॉट्स है, कुछ दो दो, दो दो कॉइन्स के जो शॉट आते हैं, ये हम आगे के सेशन में देखेंगे ही। मगर हमारा बेस जो मेन चीज़ है वो बेसिक है। अभी जो मैंने आपको जो बेसिक बताया वो पहले के सेशन में, स्ट्रेट कॉइन्स कैसी मारनी है, thumb and scissor, ये जो practice है अगर आप दिन में एक बार करोगे तो ये आपको कवर अप करने के लिए दो घंटा तीन घंटे आप दे सकते हो। अगर आपने दिन में एक घंटा दो घंटा भी दिया तो आपको ये खेलने के लिए बहुत अच्छा रहेगा और आपको डेवलपमेंट के लिए बहुत आसानी रहेगी। और आने वाले सेशंस में मैं बहुत सारी इम्पोर्टेंट बातें लेने वाला हूँ। उसमें ऐसी कुछ पॉइंट है कि हम कॉइन को मारते हैं, मगर हम लोग अचानक जब स्ट्राइकर रिलीज़ करते हैं तो हमारा एंगल चूक जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम जब कॉइन को मारते हैं तो हमारा ध्यान भटक जाता है और हमारा स्ट्रोक चूक जाता है। उसके ऊपर हम लोग, मैं आपको बताऊँगा क्या करना है ताकि हमारा ध्यान ना भटके। कुछ इम्पोर्टेंस में आ, कुछ डॉट बना रहा हूँ कॉइन्स के ऊपर मार्क कर मार्क करके ताकि आ, आपको उसके समझ में आ जाए। इस तरीके से मैंने कुछ मार्क किए हैं इस तरीके से carrom का कॉइन्स के ऊपर, जो ये मार्क का सहारा लेके हम लोग कुछ आगे की टेक्निक देखेंगे carrom की, जो मैंने खुद इसका इस्तेमाल किया है मेरे खुद के लिए और मैंने जो मेरे कुछ स्टूडेंट्स को मैंने बताया हूँ और एक दो तीन अच्छे टॉप लेवल के प्लेयर को बताया हूँ और मुझे इससे बहुत फ़ायदा हुआ है और मैं आप आप में शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप भी थोड़ा बहुत अगर करते हैं और आपको इससे फ़ायदा होता है तो मुझे खुशी होगी। और आप डेफिनेटली इसके बारे में नेक्स्ट सेशन में आप देखोगे कि उसका यूज़ कैसा करना है। ये दो तरीके के कुछ पॉइंट्स बनाए मैंने वाइट कॉइन्स के ऊपर, ब्लैक पे बन नहीं सकते इसलिए वाइट पे बनाया हूँ। <clears throat> और उसमें हम उसको किस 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 कॉइन्स पे यूज़ कर सकते हैं। <clears throat> बहुत सारे ये जो पॉइंट्स है ये carrom के ऑल स्ट्रोक पे आपको आएंगे, सिर्फ आपको उसको पकड़ना आना चाहिए और आपके माइंड में वो आना चाहिए कि ये स्ट्रोक इधर है। यानी बहुत से कॉइन्स हमारी मिस होने की वजह वो होती है कि हम पीस को पूरी कवर करके देखते हैं, हमें पीस को कहाँ पर मारना है, पॉइंट आउट है, जहाँ पर एग्जैक्ट पॉइंट है वो पॉइंट को हम नहीं मारते, पूरे कॉइन्स को फटका मारते और वो कॉइन्स किधर भी चले जाती है। तो <clears throat> डेफिनेटली मैं जब आपको ये बताऊंगा <clears throat> तो आपको <clears throat> उसमें ये कवर अप कर दूँ कर दूंगा मैं। <clears throat> और मेन चीज़ है कि बहुत सारे प्लेयर जो खेलते हैं उनको शॉवरिंग आती है ऐसी, उनके हाथ से स्ट्राइकर छूटता नहीं है, ऐसा ऐसा हो जाए होता है या कुछ भी प्रॉब्लम होती है, वो एक पॉइंट है। सेकेंडली thumb मारते तो स्ट्राइकर उनके हाथ से छूटता नहीं है, वो एक प्रॉब्लम है। scissor मारते उनके हाथ से स्ट्राइकर छूटता नहीं है। ये ऐसे तीन चीज़ें हैं। ये तीन चीज़ों के बारे में भी अगले एक दो सेशंस में वो मैं क्लियर करूँगा। अगर कुछ उसके कुछ एक बारीक कुछ कुछ पॉइंट्स है, कुछ कुछ practice है, वो अगर आप करते हो तो डेफिनेटली उसके ऊपर आपको फ़ायदा होगा। और वो एक तरीके का प्रेशर बोलते हैं अपन, बहुत सारे प्लेयर मुझे प्रेशर आता है आता है मुझे thumb पे प्रेशर है, मुझे scissor पे प्रेशर है और स्ट्रेट पीस पर मुझे प्रेशर आता है आता है स्ट्राइकर हाथ से छूटता नहीं है, तो वो हम उस पर डिस्कस करेंगे और डेफिनेटली आपको उसको फ़ायदा होगा। सिर्फ मेरी अगली वीडियो अभी कल परसों तक वो भी आ जाएगी, आप देख पाएंगे। सो अभी जो मैंने आपको बताया अगर ये शुरू करते तो डेफिनेटली उसको आप उससे आपको फ़ायदा होगा। Okay, bye.